हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे BYR vs TST full stats plus info, यानी कि byron CC versus tallinn stallions के बीच जो मैच नंबर टू खेला जाना है ग्रुप ए का। अब देखिए byron सीसी जो है ग्रीस की टीम है, tallinn stallions जो है एस्टोनिया की टीम है। तो ये EUROPEAN CRICKET LEAGUE T10 की जो है सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। सत्ताईस फरवरी को यह मैच जो है शाम छः बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा कार्तमा ओवल कार्तमा का रहेगा, जो कि स्पेन में है। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो बैटिंग फ्रेंडली आपको विकेट दिख जाएगी और बहुत ही अच्छे यहाँ पे अच्छे लेवल की क्रिकेट होती हुई नजर आएगी। दोनों टीमें यहाँ पे बल्लेबाजी को एंजॉय करेगी। यहाँ पे सीम सीमर्स बॉलर्स को यहाँ पे अच्छे खासे जो है यहाँ पे पेस मिलती है और अच्छे खासे स्विंग मिल सकती है, तो सीमर्स को यहाँ पे ज़्यादा हेल्प है। और डेथ में वैसे बॉलर जो डेथ में करेंगे वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसलिए आपको फोकस करने हैं player stats पे। एवरेज स्कोर यहाँ पे एक सौ पाँच के आसपास रहेगा। जो जरूरी रहेगी वो रहेगी last time update final team. इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा, आपको लिंक से ही आना है। विदाउट लिंक के आते हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। तो हम बात कर लेते हैं सबसे पहले byron की। तो byron की जो है ग्रीस की टीम है, इनके तरफ से देखिए ओपन आ सकते हैं शब्बीर अरसलान, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग करते हैं और आठ मैचेस में एक सौ इक्कीस रन बनाए हैं। ई सी एस दो हज़ार इक्कीस में हाईएस्ट को ट्वेंटी नाइन करा है, एवरेज पंद्रह करा है। रिसेंट के तीन मैचेस आप रीड कर सकते हैं, कुछ खास नहीं है, एक एवरेज से ही प्लेयर है। इनके अलावा निक कैटिस, देखिए इनके टीम के जो प्लेयर है ना, इन लोगों ने ज़्यादा मैचेस खेले नहीं हैं और इनके रिकॉर्ड ज़्यादा मुझे मिले भी नहीं हैं। निक कैटेचिस जो है ये भी एक विकेट कीपर बल्लेबाज है। रिसेंट टाइम में दो T twenty domestic T twenty matches खेल के आ रहे हैं। दो मैचेस में ओपन किए, तेरह और पैंसठ का स्कोर बनाए हैं। लास्ट मैच में not out गए थे, तो बिल्कुल आप इनको ट्राई कर सकते हैं। विराट कोहली देखिए ये जो है I think कि फ्रांस के लिए ये जो है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेलते हैं, यानी कि T twenty international matches France के लिए खेलते हैं। ये भी एक विकेट कीपर बल्लेबाज है, कभी-कभी पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं अगर विकेट कीपिंग नहीं करते हैं तो। दो हज़ार इक्कीस में जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले थे, चार मैचेस में छिहत्तर रन बनाए थे, हाईएस्ट को फिफ्टी टू करा था। ओपन या वन डाउन आपको आते हुए दिख जाएंगे। रिसेंट टाइम में T twenty plus T ten खेल के आ रहे हैं। ये जो है ओपन आए थे, तीन रन बनाए थे सोलह गेंदों में टी टी ट्वेंटी के अंदर, और ये दोनों जो है टी टेन में बना है दस और एक। तो रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। टी टेन के अंदर जो है इन्होंने चार मैचेस खेले थे, इकहत्तर इकतालीस रन बनाए थे, हाईएस्ट को ट्वेंटी फोर करा था, एवरेज दस करा था। एक इनिंग्स में दो ओवर की गेंदबाजी करके विकेटलेस गए थे। टी ट्वेंटी के अंदर पाँच मैचेस में अड़सठ रन, हाईएस्ट स्कोर फोर्टी फोर का है, एवरेज सत्रह का। ये रिसेंट टाइम का टी ट्वेंटी है। बाकी यहाँ से मिलेंगे असलम मोहम्मद, जो कि ई सी एल में खेल चुके हैं पिछले साल, जहाँ पे इन्होंने छः मैचेस में अट्ठाईस रन बनाए थे और आठ ओवर की गेंदबाजी करके चार विकेट लेके गए थे। ये लास्ट टाइम जब ECL खेले थे ये तब के स्टेट्स हैं। बाकी ओवरऑल ECS के अंदर चौदह मैचेस में खेल चुके हैं, एक सौ बासठ रन है, हाई स्कोर फोर्टी फोर का है, ग्यारह इनिंग्स में सत्रह ओवर की गेंदबाजी करके दस विकेट लिए हैं। ग्रीस के नेशनल टीम से भी ये खेलते हैं। तो असलम मोहम्मद बिल्कुल आपके लिए ट्राइबल रहेंगे, बट ये इनका एज थोड़ा सा कंसर्न है, right arm off spin bowling करते हैं, एज थोड़ी सी ज़्यादा है। जॉयस टेमेसिस की बात कर ले तो रिसेंट टाइम में एक मैच खेलते हुए नजर आए हैं, जहाँ पे वन डाउन आए थे, सैंतीस रन बनाए थे, प्लस एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, एक विकेट लेके गए थे। यहीं से अहमद मुमताज़, ये भी I think कि फ्रांस के लिए ही खेलते हैं। रिसेंट टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में आप देखेंगे तो इन्होंने जो है थोड़ा नीचे बल्लेबाजी किए हैं, इनका बैटिंग ऑर्डर ऊपर अप एंड डाउन होते रहता है, कभी नंबर पाँच पे, कभी नंबर आठ पे, कभी नौ पे, थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं, बट एक अच्छे फ्रांस के लिए खेलते हैं तो एक ठीक ठाक पिक है। छः मैचेस में एक सौ उनसठ रन है, हाई स्कोर सेवेंटी थ्री का है, एवरेज इकतीस का, एक हाफ सेंचुरी है, नौ ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट लिए हैं, तीन ही मैच में बॉलिंग की है, तो ये एक ठीक ठाक पिक रहने वाली है। इनके अलावा कोस्टास वासिलस जो कि रिसेंट टी ट्वेंटी में एक मैच खेलते हुए नजर आए हैं, छः मैचेस में छः छः नंबर छः पे आके छः रन बनाए थे, दस गेंदों में नॉट आउट रहे थे, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी किए थे। फरहाद अजीम भी फ्रांस के से ही आते हैं, इसी दो हज़ार बीस में I think कि खेले थे, तो ये जो है नंबर पाँच पे बल्लेबाजी एक मैच में किए थे, बाकी मैच में बहुत ही नीचे बल्लेबाजी करने आ रहे थे, गेंदबाजी ठीक ठाक कर लेते हैं। ग्यारह मैचेस में नौ इनिंग्स में गेंदबाजी किए हैं, अठारह ओवर की गेंदबाजी करके दस विकेट निकाले, तो एक विकेट टेकर बॉलर है, अगर बॉलिंग पूरे मिलते हैं तो बिल्कुल आपको एक से दो विकेट लेते हुए दिख सकते हैं। रिसेंट टाइम में टी ट्वेंटी खेल के आ रहे हैं, जहाँ पे पाँच मैचेस में ग्यारह ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट लेके गए हैं। बाकी यहाँ से जो है कॉन्स्टेंस ग्लोरियो जो है ये रिसेंट टाइम में एक मैचेस में स्क्वाड में तो थे बट कुछ किए नहीं थे। स्पाइडर्स निकोलस भी स्क्वाड में डोमेस्टिक स्क्वाड में शामिल है बट एक भी मैच खेले नहीं है। टाकिस बाउजी, अकाशिम मोहम्मद, स्पाइडर वासिलिस, देखिए स्पाइडर वासिलिस का छः मैचेस में चौवालीस रन तीन विकेट है, बट ये डाउटफुल है, मैं इनके नाम में थोड़ा कन्फ्यूजन है, इस कारण से मैं इनको डाउटफुल में रखा हूँ। यहाँ से जो है ये वाले प्लेयर जो है कासिम मोहम्मद, देखिए इनका थोड़ा डाउटफुल रिकॉर्ड है, अब ये कहाँ से आते हैं ये कहना मुश्किल है। अगर ये जो है हो सकता है कि एक अच्छे प्लेयर हो सकते हैं जो, बट ये कंफर्म नहीं है। इनका सिलेक्शन भी आप देखेंगे अच्छा खासा है, तो आप कासिम मोहम्मद को टीम में ट्राई कर सकते हैं, बट मेरे पास स्टेट्स इसलिए अवेलेबल नहीं है क्योंकि इनके नाम से बहुत सारे प्लेयर्स अवेलेबल हैं। अब ये कहाँ से बिलोंग करते हैं ये कहना मुश्किल है। तो हम बात कर लेते हैं इनके अगेंस्ट जो खेलेगी tallinn stallions जो कि एस्टोनिया की टीम है, ये एक स्ट्रॉन्ग टीम नज़र आ रही है सामने वाली टीम के मुकाबले। इनके तरफ से देखिए सैफुर रहमान आपके लिए ओपन कर सकते हैं, राइट हैंड या लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, right arm off spin bowling कर लेते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ओपन आते हुए दिख जाएंगे। एक ठीक ठाक जो खिलाड़ी है, चौदह मैचेस में तीन सौ चौंतीस रन है, हाई स्कोर एट्टी टू का है, एवरेज तैंतीस का है और दो हाफ सेंचुरी है टी टेन के अंदर इस ईयर दो हज़ार में खेले हैं। 2020 में ये एक मैच में एक ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट लेके गए थे, ग्यारह रन उस मैच में दिए भी थे बॉलिंग करते हुए। रिसेंट टाइम में टी ट्वेंटी खेले हैं, जहां पे डोमेस्टिक लेवल पे, जहां पे इनके फॉर्म बहुत ही ज़बरदस्त रहे हैं। ओवरऑल आप देखेंगे टी डोमेस्टिक के अंदर छप्पन मैचेस में चार हज़ार छिहत्तर रन है, हाईएस्ट स्कोर तीन सौ का है, एवरेज एक सौ सात का है और बीस सेंचुरी और तेरह जो है ग्यारह हाफ सेंचुरी है डोमेस्टिक के अंदर। तो आप समझ सकते हैं अभी रिसेंट टाइम भी, रिसेंट टाइम में इनका फॉर्म भी लाजवाब रहा है। तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए, ये एक अच्छे खिलाड़ी हैं। और उनतीस इनिंग्स में छियानवे ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट भी लेके गए हैं और इकोनॉमी सात की रही है। अब देखिए आदित्य पनवार का आप देखेंगे सिलेक्शन कम मिलेगा। 2020 में ये तीन मैचेस खेले थे, जहाँ पर पाँच ओवर की गेंदबाजी भी किए थे, एक विकेट लिए थे। नंबर पाँच पे बल्लेबाजी करने आ रहे थे, प्लस गेंदबाजी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। रिसेंट टाइम में सिर्फ ओपनिंग करते हुए नजर आए हैं, बॉलिंग नहीं किए हैं लास्ट के तीन मैचेस में। वैसे डोमेस्टिक के अंदर ओवरऑल देखेंगे संतावन मैचेस में दो सौ बहत्तर run, high score one fifty nine का, एवरेज पच्चीस का, दो हाफ सेंचुरी और आठ हाफ सेंचुरी है। अड़तालीस इनिंग्स में एक सौ इक्यासी पॉइंट पाँच ओवर की गेंदबाजी करके उनचालीस विकेट निकाले। तो आदित्य पनवार बिल्कुल आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। इनके अलावा आदित्य पोल का भी सिलेक्शन आपको कम मिलेगा। अब देखेंगे इसी 2020 में तीन मैचेस खेले थे, चौबीस रन बनाए थे और दो विकेट भी लेके गए थे। रिसेंट टाइम में ओपनिंग वन डाउन आते हुए दिखे, एक मैच में नंबर नौ पे आए थे, वैसे ज़्यादातर वन डाउन ही बल्लेबाजी करते हैं, प्लस आप पूरे पूरे ओवर कर रहे थे। कभी कभी ये डेथ में भी बॉलिंग कर लेते हो, ओपनिंग ज़्यादातर गेंदबाजी करने आ जाते हैं, पहला दूसरा या दूसरा चौथा ओवर करते हुए दिख जाएंगे। ओवरऑल उनचालीस मैचेस में तीन सौ अड़सठ रन, हाईएस्ट को फिफ्टी नाइन का, एवरेज तेरह का, एक हाफ सेंचुरी। अड़तीस इनिंग्स में एक सौ उनचास ओवर की गेंदबाजी करके चार मेडल डाल के तैंतालीस विकेट लिए हैं। इस्टोनिया के लिए भी खेलते हैं। फराज अब्बास आपको मिलेंगे bowling section, sorry wicket keeping section से, जो कि एक ऑलराउंडर प्लेयर है। 2021 में डोमेस्टिक टी टेन खेल के आ रहे हैं, जहां पे ये वन डाउन बल्लेबाजी कर रहे थे, प्लस दो दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे थे और सबसे अच्छी बात है कि डेट में गेंदबाजी कर रहे थे। रिसेंट टी ट्वेंटी भी देख सकते हैं, ओवरऑल साठ मैचेस में एक चौदह सौ छत्तीस रन, हाईएस्ट स्कोर नाइन्टी थ्री का, एवरेज उनतीस का, नौ हाफ सेंचुरी, तिरपन इनिंग्स में एक सौ पैंतीस ओवर की गेंदबाजी करके चौरासी विकेट निकाले हैं। एक सी बी सी के बेस्ट ऑप्शन लग रहे हैं मुझे फराज अब्बास। जिसान अली की बात कर ले तो ओवरऑल उनचालीस मैचेस में एक हज़ार छप्पन रन है, हाईएस्ट स्कोर सतहत्तर का है, दस हाफ सेंचुरी है, छप्पन पॉइंट तीन ओवर की गेंदबाजी करके सत्रह विकेट निकाले हैं। पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं, नंबर तीन से चार पे आपको आते हुए दिख जाएंगे, बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे, आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, सिलेक्शन कम है। रिफाक खान की बात कर ले तो राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम है। ओवरऑल पैंसठ मैचेस में सोलह सौ इक्यासी रन है, हाईएस्ट स्कोर एक सौ तीस का, एक हाफ सेंचुरी दस, एक सेंचुरी दस हाफ सेंचुरी है, एक सौ अठहत्तर ओवर की गेंदबाजी करके सैंतालीस विकेट निकाले हैं। रिसेंट टाइम में जो है जो है इन्होंने बॉलिंग करते हुए नजर आए हैं, बट ओवर इनके कटते हैं, नंबर पाँच छः पे बल्लेबाजी कर लेते हैं, बट दो हज़ार बीस में जब खेले थे तो सिर्फ तीन मैचेस में इन्होंने टी टेन के अंदर तैंतीस रन ही बनाए थे, तो इनको आप इग्नोर करके जा सकते हैं रिफत खान को। इनके अलावा देखिए एक प्लेयर है चैतन्य एकानी है, जो कि एक आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, आप ट्राई कर सकते हैं। नंबर चार पाँच पे आपको बल्लेबाजी दे देंगे। रिसेंट डोमेस्टिक टी टेन में इन्होंने अच्छा किया है गेंदबाजी से। अब बल्लेबाजी का मौका जब मिला था तो इन्होंने अंठावन कर दिया था सत्ताईस गेंदों में नॉट आउट. बाकी ओवरऑल उनचालीस मैचेस में सात सौ सत्तर रन, हाई स्कोर अस्सी का है, सात हाफ सेंचुरी है, उनतीस विकेट भी इनके नाम है और रिसेंट टी ट्वेंटी भी आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं, फॉर्म ठीक ठाक है। रामकृष्ण की बात कर ले तो इन्होंने ओवरऑल देखेंगे बावन मैचेस में आठ सौ उनतीस रन बनाया, हाई स्कोर 95 का, तीन हाफ सेंचुरी है और बहत्तर विकेट भी निकाले। रिसेंट टाइम में पूरे पूरे ओवर करते हुए नजर आए हैं टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के अंदर। ओपनिंग गेंदबाजी प्लस डेथ में कुछ ओवर गेंदबाजी आपको दे सकते हैं अगर खेलते हैं तो। रामकृष्ण का भी आपको ध्यान रखना है। एक प्लेयर आपको प्रणय घी वाला मिलेगा जो कि आपको बॉलिंग सेक्शन में मिलेगा, गेंदबाजी शानदार करते हैं, आपको न्यू बॉल से बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। ओपनिंग में ही पहला दूसरा या दूसरा चौथा ओवर अगर खेलते हैं तो इस तरह से गेंदबाजी करेंगे। संतावन मैचेस में चार सौ उन्यासी रन है, हाई स्कोर सेवेंटी फाइव का, एक हाफ सेंचुरी, दो सौ इक्कीस ओवर की गेंदबाजी करके चौंसठ विकेट भी निकाले हैं। जहान खान आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाली है, आपके लिए एक गेम चेंजर पिक रहेगी, सिलेक्शन कम है। डेथ बॉलिंग के लिए मेन डेथ बॉलर अगर खेलते हैं तो इनके ये रहने वाले हैं। इकतालीस मैचेस में अड़तीस विकेट इनके नाम है, जरूरत पड़ने पर थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं। नंबर सात आठ पे आके एक अच्छी पिक है, बिल्कुल आप टीम में ट्राई कर सकते हैं। मामून मन्नान अगर खेलते भी तो मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा। दो हज़ार बीस में जब ये खेल रहे थे ई सी एस के अंदर तो इन्होंने बॉलिंग नहीं की थी, बट रिसेंट टाइम में जो है इन्होंने थोड़ी बहुत गेंदबाजी की है। अड़तालीस मैचेस में पैंतीस विकेट लेके गए हैं। ओबैद अनवर की बात कर ले तो ई सी एस दो हज़ार बीस में आप देखेंगे तो इन्होंने दो तीन तीन ओवर की गेंदबाजी करके आ रहे हैं रिसेंट टाइम में। दो हज़ार बीस में भी एक आधी ओवर गेंदबाजी कर रहे थे। ओवरऑल पैंतालीस मैचेस में इन्होंने पचास विकेट निकाले हैं, तो एक ठीक ठाक विकेट ट्राई कर सकते हैं। सचिन सब लोग की बात कर ले तो एक एवरेज से ही प्लेयर है, ज़्यादा गेंदबाजी बल्लेबाजी नहीं करते हैं। तीस मैचेस में इन्होंने तैंतालीस रन बनाए, पाँच विकेट निकाले हैं, आप इनको इग्नोर करके जा सकते हैं। विमुक्ति हेटरैक्ची की बात कर ले तो right hand batsman wicket keeper बल्लेबाज है, कभी कभी पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं। ग्यारह मैचेस में इन्होंने विकेटलेस गए हैं, दो ही ओवर मैच में बॉलिंग किए थे और बावन रन बनाए, तो उतना कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। अब हम चलते हैं अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करेंगे। यहाँ पर मैंने अभी देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन से फराज अब्बास को लिया हूँ। देखिए रिसेंट टाइम में ये विकेट कीपिंग करते हुए नजर नहीं आया, ये विकेट कीपर है ही नहीं, ये एक ऑलराउंडर प्लेयर है, आप इनको सीबीसी भी डायरेक्टली कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एन कैटिस के मुझे दो मैचेस के रिकॉर्ड मिले जहाँ पे ये ओपन करते हुए अच्छे खासे रन बनाए, आप इनको लेके चल सकते हैं, आप दो विकेट कीपर के साथ बिल्कुल जा सकते हैं। यहाँ से मैंने अभी एक ही फराज अब्बास को लिया हूँ, यहाँ से मैं एस उर रहमान और जेड अली को लेके जा रहा हूँ। यहाँ से आप किसी को ट्राई करना चाहते हैं तो वी अली को आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, एस अरसलान को भी बिल्कुल कर सकते हैं। बट मैं TST की टीम को थोड़ा फेवर करते हुए अपनी टीम बनाया हूँ क्योंकि उनकी टीम थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग दिख रही है सामने की टीम से। यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने असलम मोहम्मद, सी कैनिया, काशिम मोहम्मद, अहमद मुमताज़, आप अहमद मुमताज़ के जगह आप चाहे तो यहाँ पे एन केटेचिस कर सकते हैं, बट अहमद मुमताज़ जो है आपको गेंदबाजी भी देंगे। मैं ए पनवर के जगह भी आप कर सकते हैं एन केटेचिस को। तो ये फाइनल जो रहेगी वो जो है टेलीग्राम में आ जाएगी।
अभी के लिए मैं ए पनवर के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से मैंने एम मन्नान को बिल्कुल नहीं लिया हूँ क्योंकि ये ज़्यादा गेंदबाजी करते नहीं हैं, इनके ओवर कट जाते हैं। मैं यहाँ से एफ अजीम, जहान खान और यहाँ से मैंने परिणय घीवाला को लिया हूँ। अब देखते हैं इनमें से कौन कौन से प्लेयर खेलते हैं। यहाँ से और कुछ वैसी मुझे खास पिक नहीं लग रही है क्योंकि इन सारे प्लेयर्स के कुछ प्लेयर्स के मेरे पास अभी स्टेट्स भी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ से अभी के लिए जो है मेरे डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बनी है और मैंने कैप्टनसी दी है सैफुर रहमान को, वॉइस कैप्टनसी एप अब्बास को दिया हूँ। बट यहाँ पे आप इनको रोटेट भी कर सकते हैं। मैं आपको बता दूँ इस मैच में जो सीबीसी के और भी ऑप्शन है, सी कैनिया एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, ए पनवर भी अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। यहाँ से आपके लिए असलम मोहम्मद एक ठीक ठाक ऑप्शन है। इनके अलावा यहाँ से ए मुमताज़ भी एक ठीक ठाक ऑप्शन है सीबीसी के। बट सी के लिए जो बेस्ट ऑप्शन मुझे जीएल की दिख रही है वो फरहाज अब्बास और सैफुर रहमान ही दिख रहे हैं। कासिम मोहम्मद को मैं सिलेक्शन वाइज लिया हूँ और इनका जो है स्टेट्स नहीं है, बट सिलेक्शन वाइज मैं इनको लेके गया हूँ। तो अभी के लिए अपनी captaincy Saifur Rahman, vice captaincy F Abbas के साथ गया है। और जो भी फाइनल टीम होगी मैं आपको बता दूं कि सीबीसी के लिए मैं ऑप्शन बता चुका हूं, मैं टिक कर देता हूं एक बार। ये कुछ ऑप्शन है सीबीसी के लिए, आप इन लोगों को जो है सीबीसी जीएल में ट्राई कर लेंगे। तो अभी के लिए जो अपनी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से है। बाकी जो भी फाइनल टीम रहेगी वो आएगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.